आज की इस वीडियो में मैं आपको batane wala hu Instagram ka purana account wapas kaise laye, यानी कि दोस्तों Instagram ka purana account kaise khole। अगर आप भी Instagram का इस्तेमाल करते हैं और काफ़ी दिनों से आप जो है अपना अकाउंट को वापस नहीं ला पा रहे हैं तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाला हूं कैसे आप भी अपना Instagram का पुराना वाला अकाउंट को वापस ला सकते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों Instagram का पुराना आईडी को वापस लाना काफ़ी ज़्यादा आसान है, बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा मेरे फ़ोन के अंदर Instagram। सबसे पहले हम इसको ओपन कर लेंगे। आपको भी अपने फ़ोन के अंदर Instagram ओपन कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे आप Instagram ओपन कर लेते हैं, कुछ इस प्रकार का होम पेज आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे आने के बाद सिंपली आपको करना क्या है, नीचे के साइड में एक जो है फॉरगॉट पासवर्ड का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। अब जो है आपको अपना पुराना वाला अकाउंट को ढूंढना है, तो इसके लिए आपको तीन चीज़ों का ज़रूरत पड़ता है। या तो आपके पास यूज़र नेम पता होना चाहिए, या फिर आपके पास ईमेल आईडी होना चाहिए, या फिर मोबाइल नंबर होना चाहिए। तो यहाँ पे यूज़र नेम काफ़ी सारे लोगों को पता नहीं होता है, लेकिन दोस्तों ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपके पास में होता है। सो यहाँ पे आपको करना क्या है, आपको अपना मोबाइल नंबर डाल करके ट्राई करना है और आपको अपने मोबाइल नंबर से अपने Instagram आईडी को ढूंढना है। सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे हम अपना मोबाइल नंबर डाल देते हैं। यहाँ पे मैंने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे फाइंड अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस नंबर से जितना भी Instagram का अकाउंट बना होगा सब का सब जो है आपके सामने आ जाएगा। अगर कोई भी Instagram account नहीं बना हुआ है तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा नो अकाउंट फाउंड, कुछ इस प्रकार से। जैसे आपको यहाँ पे नो अकाउंट फाउंड आ रहा है, आपको जो है ओके वाला बटन पे क्लिक करना है। अब जो है आपको एक ईमेल आईडी डाल करके जो है सर्च करना है। चलिए यहाँ पे हम कोई भी एक ईमेल आईडी डाल करके सर्च कर लेते हैं। तो यहाँ पे इस बार हम अपना ईमेल आईडी डाल करके ट्राई करते हैं। कई बार क्या होता है, आपने अपना मोबाइल नंबर से नहीं बनाया होता है, आप अपना ईमेल आईडी से बनाए होते हैं, तो यहाँ पे जो है नो अकाउंट फाउंड होता है। फिर से आपको जो है अपना दूसरा मोबाइल नंबर या फिर दूसरा ईमेल आईडी डाल करके आपको कुछ इस प्रकार से ट्राई कर लेना है। अगर जो Instagram बना होगा तो यहाँ पे आ जाएगा कुछ इस प्रकार से, अगर नहीं बना होगा तो फिर से आपको बोलेगा नो अकाउंट फाउंड। अब यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर देते हैं, आपके जीमेल पे एक ओटीपी जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे जीमेल पे Instagram का एक मैसेज आया और मैसेज आने के बाद यहाँ पे जो है दो ऑप्शन आ गया। पहला ऑप्शन है रीसेट योर पासवर्ड और दूसरा ऑप्शन यहाँ पे है login in as Alok Kumar 9876। कुछ इस प्रकार से आपके पास ऑप्शन आ जाता है। अब जो है आपको सिंपली रीसेट योर पासवर्ड पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे जो है आपको अपना एक नया पासवर्ड बना लेना है और यहाँ पे दोबारा से बना करके रीसेट कर लेना है। या फिर दोस्तों यहाँ पे सिंपली आप क्या कीजिए, लॉगिन, यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉगिन इन एज, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है।
इस तरीके से डायरेक्ट आपका instagram account लॉगिन हो जाएगा आपके फ़ोन में। अब दोस्तों यहाँ पे हमारा एक instagram account तो लॉगिन हो गया, लेकिन ये हमारा रियल अकाउंट लॉगिन नहीं हुआ है, हमारा पुराना वाला अकाउंट लॉगिन नहीं हुआ है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फिर से थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे और सेटिंग पे आपको क्लिक कर देना है। सेटिंग में आने के बाद नीचे के साइड में आपको जाना है और यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है। सबसे नीचे जाना है आपको और यहाँ पे लॉग आउट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको यहाँ पे लॉग आउट कर लेना है। जैसे आपका अकाउंट यहाँ पे लॉग आउट हो जाता है, फिर से जो है आपको क्या करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। फिर से जो है आप कुछ इस प्रकार के इंटरफेस पे आ जाइएगा। अब दोस्तों आपके पास और भी कोई मोबाइल नंबर है या फिर और भी कोई ईमेल आईडी है या फिर यूज़र नेम अगर आपको पता है तो फिर से आपको यहाँ पे एक बार और ट्राई करके देखना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस बार मुझे जो है अपना यूज़र नेम पता था तो मैंने अपना यूज़र नेम डाल दिया। अगर आपको पता नहीं है तो आपके पास और भी कोई मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी है तो वो आपको फिर से डाल करके ट्राई करना है और यहाँ पे फाइंड अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे आप क्लिक कर लेते हैं, यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं फाइनली हमारा रियल अकाउंट यहाँ पे आ गया। अब जो है सिंपली हम क्या करते हैं, जीमेल पे इसका ओटीपी ले लेते हैं और यहाँ पे हम कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे हमारे जीमेल के अंदर एक ओटीपी आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे जीमेल के अंदर जो है मेल चला गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे जीमेल के अंदर एक लिंक आ गया instagram की तरफ से। यहाँ पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे जो है लॉगिन का ऑप्शन आ गया और रीसेट your password का भी ऑप्शन आ गया। यहाँ पे डायरेक्ट हम क्लिक करेंगे तो हमारा instagram आईडी यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा और नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके हम अपना पासवर्ड को भी बदल सकते हैं। हम यहाँ पे लॉगिन एज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा रियल instagram आईडी यहाँ पे आ गया और यहाँ पे लॉगिन हो गया। दोस्तों कुछ इस प्रकार से बहुत ही आसानी से आप अपना जो है पुराना वाला और रियल वाला instagram आईडी को वापस ला सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।